Hey everyone, I welcome you all to Skillsharp. और आज हम देखने वाले हैं मैनेज और monitor section in Azure Synapse Analytics. तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं मॉनिटर सेक्शन से। और मॉनिटर सेक्शन में आप जैसे कि देख पाओगे यहाँ पे आपको आ, कुछ चीज़ें मिलेगी। तो सबसे पहले मॉनिटर सेक्शन में आप अपना सीक्वल पूल को मॉनिटर कर पाओगे कि आपके पास कौन से कौन से सीक्वल पूल है। फ़िलहाल तो मेरे पास डेडिकेटेड सीक्वल पूल ही है। उसके बाद आप अपाचे स्पार्क पूल के बारे में और डाटा एक्सप्लोरर पूल के बारे में भी यहाँ से जानकारी ले सकते हो। उसके बाद अगर हम आते हैं तो हमारे जो भी स्क्रिप्ट्स रन हमने अब तक की है तो उसके बारे में आपको सारी जानकारी जानकारी और डिटेल्स मिल जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो अलग अलग कॉलम्स है और यहाँ पे अलग अलग कॉलम ने आपने कब स्क्रिप्ट सबमिट की, उसने कितना टाइम लिया, डाटा क्या कितने एमबी या फिर कितने जीबी डाटा प्रोसेस किया, स्क्रिप्ट सक्सेसफुली रन हुई या फेल हुई, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल जाएगी। इवन दो आप जैसे ही मोर बटन पे क्लिक करोगे तो आपने जो क्वेरी फायर की थी स्क्रिप्ट के लिए वो भी आपको यहाँ से पता चल जाएगी। सेम आपको यहाँ पे अगर आपके पास कोई के क्यू एल स्क्रिप्ट होगी, के क्यू एल जो क्रस्टो क्वेरी लैंग्वेज है जो हम डाटा एक्सप्लोरर पूल के साथ इस्तेमाल करते हैं, उसकी भी आपको स्क्रिप्ट रन्स यहाँ से पता चल जाएंगे। अपाचे स्पार्क के एप्लीकेशन जो आपने क्रिएट किए हुए होंगे या फिर जो भी डाटा फ्लो आपके पास होगा और डाटा फ्लो आपने जो डीबग या फिर रन किए होंगे पाइपलाइंस के थ्रू, तो वो भी आपको यहाँ पे आप मॉनिटर कर सकते हो। उसके बाद पाइपलाइन रन्स और trigger runs, integration run time और लिंक्ड कनेक्शन, इनके बारे में आपको सारी जानकारी मिलेगी। तो पाइपलाइन रन्स के बारे में अगर देखें तो आप यहाँ पे डीबग और ट्रिगर्ड दोनों केसेस में पाइपलाइन रन्स को चेक कर सकते हो। पाइपलाइन को हम बेसिक सैम्पल डाटा पे डीबग भी करते हैं कि सारे फीचर्स चल रहे हैं या नहीं ये देखने के लिए, और ट्रिगर पाइपलाइन हम अलग-अलग ट्रिगर्स इस्तेमाल करके पाइपलाइन को ट्रिगर कर सकते हैं। ओके, तो ये सारा ओवरव्यू था मॉनिटर सेक्शन के बारे में। उसके बाद हम आ जाते हैं मैनेज सेक्शन में। मैनेज सेक्शन में अगर हम सेम चीज़ अगर देखें तो आपको पता चलेगा कि मैनेज सेक्शन में भी आपको यहाँ पे सीक्वल पूल मिल जाएंगे, जो सीक्वल पूल, स्पार्क पूल और ये सारी चीज़ें आप यहाँ से मॉनिटर कर सकते हो। उसके बाद आपके पास लिंक सर्विसेज है और लिंक सर्विसेज को भी आप देख सकते हैं। तो चलो देखते हैं कि यार ये लिंक सर्विसेज क्या मैटर है। तो लिंक सर्विसेज पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो आपके यहाँ पे दो लिंक सर्विसेज क्रिएट की जाएगी, दिखाई देगी क्रिएट की हुई। तो ये लिंक सर्विसेज क्या है, तो आपने जैसे देखा होगा कि हमने Azure data lake gen two storage account से एक फाइल जो हमने बनाई थी स्टॉक्स की, वो फाइल को हमने आ, मतलब उसको उसके क्वेरी परफॉर्म की और उसको हमने डाटा एनालाइज या फिर विजुअलाइज किया, राइट। तो लेकिन ये साइनैप्स को पता कैसे चलता है ना कि यार डाटा लेक से कैसे कनेक्ट करें, उसके क्रीडेंशियल्स क्या है एंड ऑल, राइट, उसका लोकेशन क्या है, फाइल कहाँ पे है। तो उसके लिए हम लिंक सर्विस क्रिएट करते हैं। तो आपको यहाँ से लिंक सर्विस पता चल जाएगी और आप उस पर क्लिक करोगे तो आप उसको मॉडिफाई भी कर सकते हो। इवन दो आप लिंक सर्विसेज का जेसॉन ऑब्जेक्ट होता है वो भी आप यहाँ से देख के जेसॉन ऑब्जेक्ट में भी मॉडिफाई कर सकते, जेसॉन ऑब्जेक्ट में भी आप मॉडिफाई कर सकते हो।
बेसिकली हमें आर्म टेम्पलेट्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो हमारे पास ट्रिगर्स है। अगर हमने कोई ट्रिगर डिप्लॉय किए हुए होंगे तो ये सारे ट्रिगर्स हमें यहाँ से पता चल जाएंगे। और इंटीग्रेशन रन टाइम्स भी आपके पास है। तो यहाँ पे फ़िलहाल तो मेरे पास auto resolve integration run time है जो अज्योर का इंटीग्रेशन रन टाइम है। इसके अलावा हम self hosted integration run time और S S I S package run times को भी क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो अज्योर सेल्फ होस्टेड और Azure S S I S integration run times आपको यहाँ पे हाँ, मिल जाएंगे जो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। आ, अगर हम उसके बाद में जाते हैं सेक्शन में तो आपको सिक्योरिटी दिखाई देगी। सिक्योरिटी में आप एक्सेस कंट्रोल कर सकते हो, राइट। तो जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकता हूँ तो यहाँ पे मेरा एडमिन अकाउंट है और एक सर्विस प्रिंसिपल क्रिएट किया हुआ है Synapse Analytics Studio के लिए। तो यहाँ पे आप नया एक्सेस भी क्रिएट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वर्क स्पेसेस के लिए और वर्क स्पेस आइटम्स के लिए आप अलग-अलग तरह के रोल असाइन कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारे रोल्स के लिए बारे में भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके बाद आप यहाँ से क्रीडेंशियल्स को भी मैनेज कर सकते हो। और अगर हम बॉटम साइड में जाए तो आप यहाँ से अलग-अलग तरह के पैकेज मैनेजमेंट, डाटा फ्लो को आप आ, उसके लिए जो लाइब्रेरीज होंगी आपके पास, आप वो लाइब्रेरीज को भी मेंटेन कर सकते हो। और यहाँ से आप आपके पास अपाचे स्पार्क का जो कोई अगर कोई क्लस्टर होगा या फिर पूल आपने डिप्लॉय किया हुआ है तो उसके कॉन्फ़िगरेशंस को आप मैनेज कर पाओगे। और फाइनली गिट इंटीग्रेशन, तो गिट इज़ जो, जो आपको पता ही है, गिट है सोर्स कंट्रोल या फिर वर्जन कंट्रोल सिस्टम है, राइट। तो ये बेसिकली प्रैक्टिस सिनेरियो में तो हम इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते या फिर करते हैं बेसिकली, लेकिन जो प्रोडक्शन है तो वर्जन कंट्रोल सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि वहाँ पे एक ही प्रोजेक्ट पे एट ए टाइम बहुत सारे लोग काम करते हैं और सबके, सबके चेंजेस और सारी चीज़ों को रिकॉर्ड करना बहुत मुश्किल होता है। तो आप यहाँ से उसको भी कॉन्फ़िगर कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगर बटन पे क्लिक करता हूँ तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे या तो हम अज्योर डेवऑप्स के साथ जो रेपोज है उससे कनेक्ट कर सकते हैं या फिर हम गिटहब से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये ओवरव्यू है मॉनिटर और मैनेज सेक्शन का अपने अज्योर Synapse Analytics में। तो आज के लिए, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।